नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Indian Khabarchi पर। आज की इस वीडियो में जैसा कि आप देख रहे हैं, अगर आपका ESIC कटता है तो मतलब आपकी कोई औकात नहीं है। आज की वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जो लोग ESIC के अंदर आते हैं या जो लोग ESIC के अंदर एम्प्लॉई हैं, वो कृपया इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा ताकि उनको ये पता चले कि एक्चुअल में जो जनता है उसके साथ क्या हो रहा है। जो लोग हैं जो ESIC के अंदर आते हैं उनके साथ किस तरह का व्यवहार होता है और उनकी कोई औकात नहीं है, ऐसा बता दिया जाता है। तो आज की वीडियो में मैं आपको ये पूरी जानकारी कुछ फैक्ट्स के साथ दूंगा। बेसिकली आपको बताऊंगा कि एक्चुअल में होता क्या है। सबसे पहले जानने की कोशिश करेंगे, आप देख रहे हैं ESIC vs EPF, यानी कि आपका प्रोविडेंट फंड भी कटता है, ESIC भी कटता है। कुछ लोग ऐसे हैं जिनका सिर्फ ESIC कटता है और पीएफ नहीं कटता है, है ना। नमस्कार, Indian Khabarchi पर आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आज के इस थंबनेल में आप देख रहे हैं, जिन लोगों का ESIC कटता है उनकी कोई औकात नहीं है। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं, मैं आज की वीडियो में आपको यह बताऊंगा कि जो लोग ESIC के अंदर आते हैं उनके साथ किस तरह का व्यवहार होता है। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले वो लोग जो जिनका ESIC कटता है, यानी कि जो ESIC के अंदर कंट्रीब्यूशन देते हैं, कोई ऐसा व्यूअर है जो ESIC के अंदर एम्प्लॉई है, वो इस वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखे तो उसको ये समझ में आएगा कि मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं कि अगर आपका ESIC कटता है तो आपकी कोई औकात नहीं है। आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि ESIC और पीएफ ये दो ऐसी चीज हैं जो सोशल सिक्योरिटी स्कीम है। इन दोनों स्कीम के अंदर लोगों का पीएफ भी कटता है, ESIC भी कटता है। कुछ लोग ऐसे हैं जिनका सिर्फ ESIC और पीएफ दोनों कटते हैं और कुछ ऐसे हैं जिनका सिर्फ और सिर्फ पीएफ कटता है, ESIC डिडक्ट नहीं होता। ऐसा क्यों है, ये आज की इस वीडियो में समझेंगे और ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि मैं ये बोल रहा हूं कि अगर आपका ESIC कटता है तो आपकी कोई औकात नहीं है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने ESIC के ऊपर कुछ वीडियोस बनाई हैं, जैसे कि ESIC के अंदर आप ऑनलाइन क्लेम कैसे कर सकते हैं, ऑफलाइन क्लेम कैसे कर सकते हैं, मैटरनिटी का क्लेम कैसे कर सकते हैं, ESIC के अंदर कौन-कौन से बेनिफिट्स हैं जो आप ले सकते हैं। उन सारी वीडियोस में तमाम जो है कमेंट्स हैं। कुछ कमेंट्स अच्छे भी होते हैं, कुछ कमेंट्स बुरे भी होते हैं। कुछ लोग जो है ESIC को गरियाते हैं, खूब गाली भी बोल देते हैं कि भैया ये बेकार है ESIC. तो अगर मैं उन सभी कमेंट्स को देखूं तो मैंने आज आपके सामने कुछ कमेंट्स लिखे हैं, ये उनका कुछ सैंपल है। अगर आप देखेंगे तो पहला कमेंट है कि भाई ESIC के अंदर जो है धक्के खाने पड़ते हैं, अपना ही पैसा जो है क्लेम करने के लिए बहुत ही मुश्किल होती है, क्लेम को वो रिजेक्ट कर देते हैं, बहुत ही बकवास है, है ना, ESIC हॉस्पिटल बेकार है। ये जो तमाम जो चीजें हैं ये लोगों के मन में क्यों आती है कि यार हमारा पैसा भी कट रहा है और हमें जो है सुविधा भी नहीं मिल रही है। ये सारी चीजें क्यों आती हैं लोगों के मन में, ये क्यों आती है, इसको जानने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले अगर मैं आपको ये बताऊं कि एक तरफ epfo और एक तरफ ESIC, दो स्कीम है भाई, आपका पीएफ भी करता है, ESIC भी करता है। तो यहां पर ये जानने की कोशिश करते हैं कि ESIC अगर आपका डिडक्ट होता है तो आपको इन सारी प्रॉब्लम का सामना क्यों करना पड़ता है या आपकी कोई औकात क्यों नहीं है। देखिए, सबसे पहले अबाउट the scheme, यानी कि अगर मैं आपको बात करूं दोनों स्कीम के बारे में, ESIC के अंदर उन लोगों को कवर किया जाता है जिनकी सैलरी तेईस हजार से कम होती है, वो ESIC के अंदर कवर होते हैं, वो पीएफ के अंदर भी कवर होते हैं। अब पीएफ में वो लोग कवर होते हैं जिनकी सैलरी तेईस हजार से कम है और तेईस हजार से ज्यादा भी है। अब तेईस हजार से ज्यादा की कोई लिमिट नहीं है। जब कोई लिमिट नहीं है तो उसके अंदर एक इंजीनियर भी कवर है, एक आईएएस अधिकारी भी कवर है, एक आईपीएस अधिकारी भी कवर है। और आपका ESIC एक तरफ देखो तो तेईस हजार सैलरी है किसी कॉन्ट्रैक्ट लेबर की और वो उसके अंदर कवर है। तो आप यहां से कंपैरिजन कर सकते हैं कि ESIC के अंदर सिर्फ और सिर्फ वो लोग कवर हैं जो बेचारे कॉन्ट्रैक्ट लेबर में जॉब करते हैं या कहीं पर परमानेंट जॉब करते हैं, लेकिन उनकी सैलरी कम है। अब आपको पता है जिसकी सैलरी कम और जिसकी सैलरी ज्यादा उसकी तो वाकई कोई औकात नहीं होती। आपको ये समझ में आ गया होगा कि यहां पर अगर इस स्कीम को समझने की कोशिश करें, दोनों स्कीम है तो अच्छी, लेकिन उनका इंप्लीमेंटेशन या किसी भी तरह से उसमें प्रॉब्लम्स आती हैं, वो सारी चीजें आप समझ सकते हैं। तो ये था स्कीम के बारे में। अगर हम बात कर, करें पॉपुलैरिटी की, पॉपुलैरिटी में भी ESIC स्कीम बहुत नीचे है। क्यों है इसको समझते हैं। अगर epfo छींकता है ना तो वो भी न्यूज़पेपर में अगले दिन न्यूज़पेपर के अंदर हेडलाइन बन जाता है। डीए बढ़ गया तो epfo की न्यूज आ जाएगी, हायर पेंशन की न्यूज होगी तो अगर हायर पेंशन का कोई सर्कुलर निकलेगा तो वो न्यूज़पेपर में आ जाएगा, ग्रेच्युटी की कोई न्यूज होगी तो वो epfo के, जो न्यूज़पेपर में आ जाएगा। ये सारी चीजें जो हैं आपके न्यूज़पेपर में आ जाती हैं। वहीं ESIC के अंदर कोई छोटा सा सर्कुलर निकलता है तो वो जो है कहीं नहीं आता, किसी को पता ही नहीं चलता।
जब नहीं पता चलेगा, क्यों नहीं पता चलता? क्योंकि वाकई आपकी औकात नहीं है। ईपीएफओ में जैसा कि मैंने बताया, उसमें आईएएस अधिकारी, आईपीएस अधिकारी, सरकारी नेता भी, वो सरकार के बहुत बड़े बड़े अधिकारी कवर करते हैं। लेकिन ESIC में किसकी औकात है? तेईस हजार, जिसकी तेईस हजार से कम सैलरी है उसके को कौन पूछता है? कोई नहीं पूछता है। तो यहां पर आप समझ सकते हैं किसकी पॉपुलैरिटी ज्यादा है। अगर हम कंट्रीब्यूशन अमाउंट की बात करें तो जैसा कि मैंने अभी बता दिया कि भाई अगर कंट्रीब्यूशन की बात करें तो जो लोग ESIC में कवर होते हैं उनका कंट्रीब्यूशन कितना जाता है? एम्प्लॉयर देता है 4.75% और एम्प्लॉय देता है 1.75, I think जो है वो 1.25 या 1.75% कुछ ऐसा परसेंटेज है। तो वो कंट्रीब्यूशन बहुत कम है, आपकी सैलरी का कुछ परसेंटेज है। और पीएफ में क्या होता है, अगर 12% आपकी सैलरी से डिडक्ट होता है, किसी की सैलरी 1 लाख है, 12% मतलब 12% एम्प्लॉय देगा और 12% एम्प्लॉयर देगा, तो 24,000 अमाउंट जो है ईपीएफओ में जा रहा है। और यहाँ जो है तुच्छ अमाउंट, छोटा सा अमाउंट जो है ESIC में जाता है। तो आप खुद सोचो क्या औकात है, कोई औकात नहीं है। अगर वहां पर ईपीएफओ में कुछ भी हो जाता है तो वो लोग तुरंत जो है धावा बोल देते हैं, कोर्ट के ऑर्डर आ जाते हैं, सुप्रीम कोर्ट का तुरंत ऑर्डर आ जाएगा हायर पेंशन के ऊपर। आपने कभी देखा है सुप्रीम कोर्ट का कोई ऑर्डर ESIC के ऊपर आया हो? बिल्कुल नहीं, कुछ नहीं देखा होगा आपने, क्योंकि कम पैसा है इसलिए कम औकात है, औकात ही नहीं है। पीएफ में औकात ज्यादा है, तुरंत जो है आ, केस कर देते हैं ईपीएफ वालों के ऊपर, तो सारी चीजें जो है खुल्लम खुल्ला पता चल जाती हैं, लेकिन ESIC में कुछ नहीं पता चलता। अगर बात करें क्लास ऑफ पीपल की, जैसा कि मैंने बताया क्लास ऑफ पीपल, भाई आप फोर्थ क्लास से भी नीचे के अधिकारी, कॉन्ट्रैक्ट लेबर अधिकार, लेबर जो है वो ESIC के अंदर कवर है, और ईपीएफओ में बड़े बड़े अधिकारी कवर है। तो क्लास ऑफ पीपल जो डिफरेंस है वो आपको दिख रहा है। अनएजुकेटेड कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉय सबसे बड़ा मुद्दा। कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉय 10वीं पास है, बेचारा अनपढ़ भी होगा, 12वीं पास होगा, हद से हद हो सकता है कुछ ग्रेजुएट किए हुए भी होंगे, जिनकी सैलरी 18,000 होगी। अब उनकी सैलरी कम है लेकिन वो अनएजुकेटेड भी हैं। अब ESIC की तरफ से अगर कोई सर्कुलर आता है तो बेचारों को समझ में ही नहीं आता, क्योंकि पढ़ना नहीं आता। अब पीएफओ, ईपीएफओ की तरफ से कोई सर्कुलर आता है तो बड़े-बड़े जो है अधिकारी उसको पढ़ लेते हैं, उसका मीनिंग निकाल लेते हैं, उसको पता चल जाता है अच्छा ये धोखा हो रहा है। तो ये भी सबसे बड़ा मुद्दा है कि ESIC के अंदर जो लोग कवर्ड हैं वो पढ़े लिखे नहीं है, अनपढ़ लोग हैं, मैक्सिमम अनपढ़ लोग हैं। तो बताओ तुम्हारी क्या औकात होगी कि जो है ESIC के अंदर कुछ भी होगा तो तुम्हें पता चलेगा। तो तुम्हें तो इस तरह से धोखा दिया ही जाएगा भाई। ईपीएफओ के अंदर कुछ भी होगा तुरंत जो है छींक आएगी तो जो है तुरंत न्यूज़पेपर में हेडलाइन बन जाएगी, लोगों को तुरंत पता चल जाएगा। तो ये सारी चीजें जो है आपको समझनी है। इसके बाद प्रेशर ऑफ पीपल, अब छोटे लोगों को का क्या प्रेशर है यार।
भाई अगर कोई किसी चीज पर कुछ बवाल हो गया तो जो अठारह हजार की सैलरी ले रहा है ESI ESIC के अंदर मान लो कुछ इशू आ गया तो वो क्या तो केस करेगा, वो सोचेगा यार मैं क्या कोर्ट में जाकर के केस करूं, अट्ठारह हजार मेरी तनख्वाह है, मैं वकील को दे दूंगा तो मेरा तो वैसे ही नुकसान हो जाएगा। समझ गए? और पी, वहीं पीएफ में देखो सैलरी एक लाख है, पीएफ भी कट रहा है, कुछ इशू आया कहीं पर भी, कुछ क्लेम में कुछ दिक्कत हुई तो आप केस कर दो, एक लाख में जो है थोड़े से पैसे वकील को दे दो, केस कर दो तो जो है आपको कुछ पैसा मिल जाएगा, यानी कि आप प्रेशर बना सकते हो। ESIC में कोई प्रेशर नहीं बना सकते। तो यहां आप ये देख सकते हैं कि किस तरह से डिफरेंसेस क्रिएट किए गए हैं। ये डिफरेंस किसने क्रिएट करे? सरकार ने। सरकार द्वारा ये डिफरेंसेस क्रिएट करे गए हैं। सोचो, एक वो लोग जो तेईस हजार से कम सैलरी वाले लोग हैं, वही लोग बड़े अधिकारियों के यहाँ जो पीएफ के अंदर कवर होते हैं, उनके यहाँ कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉय की तरह से काम करते हैं। उन्हीं लोगों को एमटीएस बनाया जाता है, अटेंडेंट बनाया जाता है, और फिर उन लोगों को कोई सुविधा नहीं मिलती। वो ESIC में हॉस्पिटल में धक्के खाते हैं। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूं कि किसी को नहीं मिलती, मैं ये नहीं बोल रहा हूं, लेकिन मोस्ट ऑफ द पीपल जो है, मोस्ट ऑफ द पर्सन, कई कई लोग मुझे कॉल करके अपनी अपनी प्रॉब्लम्स बताते हैं कि सर हमारा क्लेम रिजेक्ट हो गया, या सिस्टम में ये प्रॉब्लम है वो ठीक नहीं हो रही है। हमें बोल देते हैं नहीं आपका क्लेम यहाँ नहीं होगा वहां होगा, ऐसे ही धक्के खिलाते हैं। तो ये प्रॉब्लम क्यों हो रही है दोस्तों? ये प्रॉब्लम इन्हीं कारणों की वजह से होती है। हो सकता है ये वीडियो लंबी बन रही हो, बट जो भी चीजें मैंने बताई हैं वो फैक्ट है, क्योंकि लोग मुझे कॉल करके बताते हैं अपनी अपनी प्रॉब्लम। उन सारी प्रॉब्लम्स को ध्यान में रखते हुए मैं आपके सामने आज की इस वीडियो को लेकर के आया हूं। मुझे लगा कि आपको ये बताना चाहिए, आपको बताना पड़ेगा कि भाई ईपीएफओ और ESIC में क्या डिफरेंस है, ऐसा क्या हो रहा है कि ईपीएफओ की चीजें जो है तुरंत उजागर हो जाती हैं, लेकिन ESIC के अंदर आपको कुछ पता नहीं चलता। क्यों नहीं पता चलता? वो ये कारण है। सबसे बड़ा मुद्दा क्लेम सेटलमेंट, क्योंकि ईपीएफओ के अंदर बड़े-बड़े लोग इन्वॉल्व हैं, इसीलिए वहां पर सारा क्लेम का सेटलमेंट ऑनलाइन है। ESIC में आ जाओ, आज तक भी कोई क्लेम ऑनलाइन नहीं था। बड़ी मुश्किल से इन्होंने मैटरनिटी क्लेम को ऑनलाइन बनाया है, बाकी क्लेम ऑनलाइन क्यों नहीं बना सकते? आप यकीन नहीं मानेंगे, दिन भर में अगर मेरे पास ESIC को लेकर के कॉल आते हैं तो उसमें मैक्सिमम कॉल तो इस चीज के होते हैं कि सर मेरा जो है अकाउंट नंबर वेरीफाई नहीं है, मतलब मेरा अकाउंट नंबर ESIC के पोर्टल पर तो है लेकिन ESIC वालों के पास वेरीफाइड नहीं है, तो मैं क्लेम नहीं कर सकता। आप सोचो कितना बड़ा ड्रॉबैक है या क्या प्रॉब्लम है कि मतलब वो इसको ठीक नहीं कर सकते, क्या दिक्कत है।
आप यहाँ पर थोड़ा सा आपको सोचना पड़ेगा कि भाई आपका अपना पैसा, आप कुछ पैसा देते हो, इंश्योरेंस लेते हो ESIC से, लेकिन आपको उसी का, उसकी जो है फैसिलिटी नहीं मिलती। वहीं पीएफ में फैसिलिटी मिल जाती है। क्यों मिल जाती है, ये कारण मैंने आपको बताया। तो उम्मीद करता हूं आपको इस वीडियो में, जो मैं आज की इस वीडियो में जो बातें बता रहा हूं, वो आपके दिल को, आपके मन को झकझोर करके रख देंगी, ताकि आपको पता चले कि एक्चुअल में हो क्या रहा है। तो तुम्हारी औकात ही नहीं है भाई, तेईस हजार से कम सैलरी है तुम्हारी, तुम्हें कौन पूछने वाला? कोई नहीं पूछने वाला। तो इसीलिए अपने हक को पहचानो, अपने तो अपने हक को पहचानो। इसीलिए मैं आज की इस वीडियो में आपके सामने जो है ये मुहिम छोड़ रहा हूं कि जागो जनता जागो, अपना हक पहचानो। इसका मतलब यह है, अगर आपको ESIC के बारे में कहीं पर भी कुछ भी डाउट है, कुछ भी चीज नहीं समझ में आती है, कोई नया सर्कुलर आता है वो तो मैं बताता ही हूं, लेकिन अगर आपको भी नहीं समझ में आता तो आप जो है मेरी, मेरे माध्यम से आप सारी चीजें जान सकते हैं, समझ सकते हैं। अदरवाइज वो लोग आपको धक्का देते ही रहेंगे, धोखा देते ही रहेंगे, इधर जाओ उधर जाओ, उधर नहीं उधर जाओ, आपको पता ही नहीं चलेगा क्या हो रहा है। बस आज की वीडियो में इतना ही। मैं आपको यही बताना चाहता था कि आप किस लेवल पर हैं, आपकी क्या औकात है और उनकी क्या औकात है, यही मैं आपको बताना चाहता था। अगर आपके मन में मैं थोड़ा सा भी उम्मीद की चिंगारी जगा पाया हूं तो इस वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ अपने ग्रुप में ज्यादा से ज्यादा शेयर करना, ताकि आप भी जागरूक हो सको, आप भी अपने हक को पहचान सको। नमस्कार।